Good morning children, let's start lesson five The Pear Seed. क्या आप कभी किसी ऐसी स्थिति में पड़े हैं कि आपको अपनी बुद्धिमानी से निर्णय लेना पड़ा? आइए देखते हैं इस लेसन में क्या बताया गया है।
बहुत साल पहले चाइना में एक गरीब आदमी रहता था। एक दिन वह बहुत भूखा था, इसलिए उसने बाजार से एक पियर या नाशपाती चुरा ली। फल वाले ने उसे पकड़ लिया और उसे राजा के दरबार में सजा दिलाने के लिए ले गया। जब महाराज अपने सिंहासन पर बैठे हुए थे, तब चोर ने कहा, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं आपको एक बेशकीमती उपहार दूँगा। महाराज ने उसके फटे हुए कपड़ों को देखा और हंसा, तुम्हारे पास क्या हो सकता है जिसे मैं कीमती मानूं? चोर ने अपने जेब से भूरे रंग का नाशपाती का एक बीज निकाला, इसे रोप दीजिए। Your majesty, जब आप इस बीज को लगाएँगे यह एक ही दिन में अंकुरित हो जाएगा और इसमें सोने के फल लगेंगे। तभी महाराज ने आदेश दिया, इसे लगाइए। जब मैं कल सुनहरे पियर को देख लूँगा तो मैं तुम्हें छोड़ने का आदेश दे दूँगा। उस चोर को बगीचे में गड्ढा खोदने के लिए लेकर गए। दरबार के सभी अधिकारी देख रहे थे। जब उसका गड्ढा खोदना खत्म हो गया तब वह उठ गया। महाराज ने आदेश दिया, बीज को रोप दो। मैं यह नहीं कर सकता, मैं चोर हूँ। यह जादुई बीज केवल वही लगा सकता है जिसने कभी भी चोरी नहीं की, चीटिंग नहीं की या फिर झूठ ना बोला हो। महाराज, यह बीज बोने का सम्मान आपको ही प्राप्त होना चाहिए। महाराज का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उन्होंने गुस्से में कहा, मैं महाराज हूँ, मैं फसलें नहीं बोता। यह बीज प्रधानमंत्री जी को दे दिया जाए। मैं चीज़ें उगाने में बहुत बुरा हूँ। मेरे बगीचे के पौधे हमेशा मर जाते हैं या मुरझा जाते हैं। यह बीज खजांची को दे दो, प्राइम मिनिस्टर ने कहा। खजांची ने भी बहाना बना दिया। एक एक करके दरबार के सभी अधिकारियों को बीज दिया गया। कोई भी उस बीज को लगाना नहीं चाहता था। वे सभी शांति से खड़े होकर उस खाली गड्ढे को देख रहे थे। फाइनली उस चोर ने कहा, आप में से कोई भी इस बीज को नहीं लगा सकता, क्योंकि कोई भी बिना चोरी किए या झूठ बोले नहीं रह सकता। आप सभी अमीर और दरबार के महत्वपूर्ण अधिकारी हैं, फिर भी आप मुझे फल का एक टुकड़ा चुराने पर सजा देना चाहते हैं क्योंकि मैं भूखा था। क्या यह न्याय है? राजा ने सर झुकाया और कहा, तुम सही हो, मैं तुम्हें तुरंत आज़ाद करता हूँ।
तो बच्चों, हमने इस लेसन में देखा कि एक चोर ने कैसे अपने बुद्धिमानी से अपने साथ होने वाले अन्याय को रोका और महाराज को अपनी गलती का एहसास दिलाया। Thank you, have a great day.